हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। Welcome है आप सभी का बिहार बोर्ड क्लास सिक्स से लिया गया पहला चैप्टर my mother के इस वीडियो सेशन में। ये आपका लेक्चर टू वीडियो है, ठीक है। पहला लेक्चर आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है, प्लेलिस्ट में। ये लेक्चर टू है। तो इस इस लेक्चर टू में हम लोग देखेंगे इस पोएम का, जैसे कि आप सभी को इस पोएम का हिंदी बताया था, आज फिर से आप लोगों के लिए मैं एक बार फिर से उपस्थित हूँ। गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome है आप सभी का बिहार बोर्ड क्लास सिक्स का पहला लेसन my mother के इस वीडियो सेशन में। आज मैं आप सभी को इस वीडियो लेक्चर में इस चैप्टर का टोटल वर्ड मीनिंग के साथ हिंदी समझाऊंगा और इसके बाद इसका ये क्वेश्चन आंसर भी करेंगे, ठीक है, समरी के साथ। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो पहला चैप्टर, सबसे पहले तो आप लोगों को बता दें कि ये आपका लेक्चर टू वीडियो है, ठीक है। ये पहला लेक्चर आप सभी को मिल जाएगा, ठीक है, ऑलरेडी यूट्यूब पर डाला जा चुका है। ये लेक्चर टू है। तो इसमें हम सभी देखेंगे वन बाय वन करके जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग है पहले इसे देखते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ जितने भी वर्ड मीनिंग यहाँ से लेकर के और पहला जो पैराग्राफ है यहाँ तक जितने भी इस बीच में जितने भी ये डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग आया हुआ है, इस सब का वर्ड मीनिंग पहले आप अपने कॉपी में नोट कर लेंगे। तो चलिए नोट करते हैं। तो यहाँ पे वर्ड मीनिंग है, देखिए आपका पहला जो स्टेंजा है पोएम का, उसका फर्स्ट लाइन यहाँ पे है, ठीक है। तो हु से लेकर के और my mother जो पहला स्टेंजा है उसके बीच में जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग है वो टोटल वर्ड मीनिंग मैं यहाँ पे ठीक है, दिया हुआ हूँ। आप सभी अपने कॉपी में ये टोटल वर्ड मीनिंग को पहले नोट कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए नोट कर लीजिएगा। अब आगे देखते हैं। तो जैसे पहला वर्ड है यहाँ पे, पहला वर्ड है अफेक्शन माने प्यार या प्रेम। ठीक है, सेड माने गिराया या छलकाया। क्रेडल बेड का मतलब होता है पालना, जिसको झूला बोलते हैं बच्चे लोग, जिसमें मतलब को रखा जाता है और उसमें झूला झुलाया जाता है बच्चे लोग को, वहाँ हो गया। तो चलिए पहला स्टेंजा का जो हिंदी होगा वो मैं यहाँ पे दिया हूँ कि कौन बैठा और देखा, ठीक है, मेरा शीश सिर सिर, ठीक है, जब मैं पालने में लेटा हुआ था। ये बच्चा कहता है, शिशु कहता है क्या कि जब मैं पालने में लेटा हुआ था, सो रहा था, तो कौन मेरे बगल में बैठा हुआ था, मेरे सिर के पास कौन देख रहा था और किसने प्रेम के आंसू मुझ पर छलकाए, वो कौन थी, तो मेरी माँ। ठीक है, इस प्रकार से आप दूसरा जो स्टेंजा है, ठीक है, सेकेंड स्टेंजा है वेन से लेकर के, ठीक है, when pen से लेकर के my mother तक। तो इस स्टेंजा का यहाँ से लेकर के ये सेकेंड स्टेंजा में जितने भी डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग है वो आप अपने कॉपी में नोट करेंगे। जैसे पेन मतलब दर्द, क्राई मतलब रोना, गेज्ड मतलब, ठीक है, ताका या निहारा, विप्ट माने रोया, फियर माने भय या डर। तो ये टोटल वर्ड मीनिंग अपने कॉपी में नोट कर लेंगे। ठीक है, इसके बाद है सेकेंड स्टेंजा का हिंदी। यहाँ पे है जब दर्द और बीमारी से रोया, ठीक है, किसने मेरी मतलब भारी आंखों से मुझे निहारा, मतलब जब मैं दर्द और बीमारी में जब मैं रो रहा था तो किसने मेरी, ठीक है, भरी आंखों से, मतलब काफ़ी अधिक जो है सो रोती हुई आंखों से मुझे निहारा और इस डर के साथ रोया कि कहीं मैं मर न जाऊं। तो वो कौन थी, मेरी माँ थी। ठीक है, वो कौन थी, तो मेरी माँ थी। चलिए आगे देखते हैं। आगे है थर्ड स्टेंजा। तो थर्ड स्टेंजा का वर्ड मीनिंग भी यहाँ से आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है, ये थर्ड स्टेंजा का पहला लाइन होगा यहाँ से और ये लास्ट लाइन दिया है गया है। तो आप इसके जितने भी इस बीच में जितने भी डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग आया हुआ है टोटल पहले नोट कीजिएगा। हेल्प माने मदद करना, फेल माने गिरना, किस माने चूमना। तो ये टोटल वर्ड मीनिंग अपने कॉपी में नोट कर लेंगे। इसका जैसा कि थर्ड स्टेंजा का हिंदी हो जाएगा, जब मैं गिर पड़ा तो कौन मेरी मदद के लिए दौड़ा, ठीक है, दौड़ पड़ी, और कौन सुंदर कहानी सुनाई या उस स्थान को चूमने लगी जिस स्थान पे मुझे चोट लगी थी। तो वो कौन थी, मेरी माँ ही थी। ठीक है, मुझे उस जगह को ठीक करने के लिए उस जगह को कौन जो है सो चूमा, तो कौन थी, मेरी माँ। ठीक है, फिर आगे अगला फोर्थ स्टेंजा है।
फोर्थ स्टेंजा फिर आप लोग यहाँ से यहाँ तक के जितने भी डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग है नोट कर लेंगे कॉपी में, ठीक है। जैसे एवर माने कभी, काइंड माने दयालु, दी माने तुमको, ठीक है, ये यू का ही पोइट्री फॉर्म है। आगे है सो माने इतना, टू मी माने मेरे प्रति। तो ये टोटल वर्ड मीनिंग अपने कॉपी में नोट कर लेंगे अवश्य ही। आगे जो है सॉरी इसका जो है इस लाइन का हिंदी छूट चुका है, तो मैं आप सभी को एक सेकेंड, चलिए आप यहाँ से देखिएगा। एंड can live my, ठीक है, मदर, इस लाइन का हिंदी में आप लोगों को बताता हूँ। पहले आप इसके टोटल वर्ड मीनिंग नोट कर लेंगे, ठीक है। ये जो है फिफ्थ फोर्थ स्टेंजा है, यहाँ से जितने भी वर्ड मीनिंग है अपने कॉपी में आप नोट कर लेंगे, ठीक है। मैं आप लोगों को एंड can liver से लेकर के my mother तक का हिंदी में आप लोगों को समझाने का आ, अभी आप लोगों को मैं समझा रहा हूँ। एंड काई लिवर, यहाँ से देखिए, देखिए यहाँ से and can I ever cease to be affection and kind to thee who was so very kind to me my mother. बोला जा रहा है कि and can I ever cease to be affection, जब कभी भी मैं जब कभी मैं क्या होता हूँ तो दर्द में दुख में जब मैं पड़ा हुआ रहता हूँ, ठीक है, तो कौन जो है सो तुमको कौन जो है सो काइंड मतलब दयालुता का भाव लेकर के दिखलाती है। Who was so very kind to me, और कौन मेरे लिए इतना दयालु होती है, तो वो कौन होती है, my mother, ठीक है, मेरी माँ। फिर यहाँ से देखिए अगला स्टेंजा है आ नो, ठीक है, my mother. यहाँ से इसके जितने भी डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग है अपने कॉपी में नोट कर लेंगे, ठीक है। थॉट माने सोचा, बियर माने सहना, लाइफ माने जीवन, स्पेयर माने छोड़ना या, ठीक है, बकसना किसी को नहीं बोल रहे, जैसे बकस देना, किसी को छोड़ देना। होप माने आशा करना। आगे है रिवार्ड माने इनाम देना, ठीक है। ट्राई टी एच वाई, इसको पढ़ेंगे दाई, दाई माने होता है तेरा, ठीक है, तुम ही, मतलब यू का ही फॉर्म है। केयर माने देखभाल करना। तो इस स्टेंजा का हिंदी यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। जैसे कि आ नहीं, ऐसे विचार को मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, और यदि ईश्वर ने मुझे थोड़ा भी जीवन दिया तो मैं आशा करता हूँ कि मैं तुम्हारे द्वारा दी गई, ठीक है, देखभाल का मूल्य जरूर चुकाऊंगा, मेरी माँ। अगला हो जाएगा अगला स्टेंजा यहाँ से है when thou art से लेकर के my mother के बीच का जितने भी वर्ड मीनिंग है नोट कर लेंगे, ठीक है। दाऊ है, दाऊ माने तुम, ये यू का ही फॉर्म है। आर्ट माने होंगे, ओल्ड मतलब बूढ़ी, ये फीबल मतलब दुर्बल या कमज़ोर, ठीक है। ग्रे माने काला भूरा, ठीक है। हेल्दी मतलब स्वस्थ। इस प्रकार से ये टोटल वर्ड मीनिंग, इसमें जितने भी डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग है आप अपने कॉपी में नोट कर लेंगे, ठीक है। सूद का मतलब होता है आराम देना, आराम पहुंचाना। स्टे माने सहारा देना या रोकथाम, रोकना। पेन माने दर्द, कष्ट, और अवे माने दूर। तो टोटल वर्ड मीनिंग अपने कॉपी नोटबुक में नोट कर लेंगे। चलिए आगे इस स्टेंजा का हिंदी देखेंगे। तो इसका हिंदी हो जाएगा, जब तुम बूढ़ी हो जाओगी, कमज़ोर हो जाओगी और ठीक है काली पड़ जाएगी, तुम्हारी त्वचा धीरे धीरे क्या हो जाएगी, मतलब काफ़ी मतलब चौकटने लग जाएगा तुम्हारा त्वचा जो है, काफ़ी एकदम बूढ़ी हो जाओगी, तुम्हारे बाल पकने पक जाएंगे। तो उस समय मेरा जो स्वस्थ बाजू है वो तुम्हें सदा क्या करेंगे, तुम्हारी सेवा करेंगे और मैं तुम्हारी पीड़ा को, दुख दर्द को दूर करने का प्रयास करूंगा मेरी माँ। ये बातें कौन कह रहा है, तो वो एक बच्चे के द्वारा अपने माँ को सांत्वना दिया जा रहा है। चलिए अब आगे आप सभी इस पोएम का समरी देखेंगे। समरी भी अपने कॉपी में नोट कर लेंगे सभी। तो इस पोएम का समरी, जैसे समरी का मतलब हर पोएम का हम लोग समरी भी कवर करेंगे। समरी का मतलब होता है सारांश, मतलब इस पोएम को पढ़े हैं तो इस पोएम के माध्यम से कवि क्या बताना चाहते हैं, किस चीज़ को रिप्रेजेंट किए हैं, इसी चीज़ को हम लोग समरी के माध्यम से समझेंगे। तो पहला लाइन हो जाएगा my mother poem is written by Annie, ठीक है, टायलर। My mother जो पोएम है, मेरी माँ जो कविता है, इसे लिखा गया है एन टेलर के द्वारा। The poet is describing the qualities of mother in this poem. इस पोएम में कवि जो है माँ के असीम मतलब जो क्वालिटीज़ है, जो गुण है, उन चीज़ों को डिस्क्राइब किया गया है, वर्णन किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप टोटल लाइन को नोट कर लेंगे कॉपी में, और फिर मैं इसका लाइन बाय लाइन हिंदी भी नीचे लिखा हुआ हूँ, तो आप हिंदी भी नोट कर लेंगे कॉपी में। चलिए देखते हैं आगे। तो यहाँ से देखिएगा ये हिंदी दिया गया है, ठीक है। My mother Kavita N Taylor द्वारा लिखित है। इस कविता में कवि एक माँ के गुणों का वर्णन करता है, ठीक है। एक माँ अपने शिशु का बहुत ख्याल रखती है, वह अपने बच्चों को प्यार से देखती रहती है, वह हमेशा अपने बच्चों पर प्यार बरसाती है। जब उसका बच्चा बीमार पड़ जाता है तो वह उसका विशेष रूप से क्या करती है, तो ध्यान रखती है। आगे है यहाँ से देखिएगा, वह हमेशा अपने बच्चों के जीवन के लिए चिंतित रहती है और उसकी मृत्यु के खौफ के कारण भयभीत भी रहती है। मतलब कि कहीं उसके बच्चों का अगर जब बीमारी हो जाती है या कोई तकलीफ हो जाता है तो माँ हमेशा रोने लग जाती है, कहीं उसके बच्चे की मृत्यु ना हो जाए, इस कारण से वो हमेशा रोती रहती है। वो अपने ब, वो अपने बच्चों को प्यारी प्यारी कहानियाँ सुना करके उसे खुश रखने का हर प्रयास से कोशिश किया करती है। ठीक है, कवि अंत में कहता है कि ऐसी माँ के प्रति किसी भी व्यक्ति को निर्दयी नहीं बनना चाहिए। ठीक है, आगे कहा जा रहा है हर व्यक्ति को ये बातें याद रखना, मतलब ये याद रखा जाना चाहिए अपने माता पिता को, खास करके विशेषकर अपनी माँ को, कि उसके बुढ़ापे में सेवा करने के लिए तैयार रहना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ तक आप सभी अपने कॉपी में नोट कर लेंगे। ये लेक्चर टू था। अब हम सभी मिलेंगे फिर लेक्चर थर्ड में मिलेंगे, जिसमें हम सभी इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कवर करेंगे। ठीक है, अगला जो, जो लेक्चर क्लास होगा लेक्चर थ्री, इसमें हम सभी इसका क्वेश्चन आंसर देखेंगे। ठीक है, तो आप सभी यहाँ तक अपने कॉपी में नोट कर लेंगे वर्ड मीनिंग के साथ और समरी के साथ, टोटल कॉपी में नोट कर लेंगे। यही आप लोगों का ये आज का होमवर्क है। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching this video.